ओम सिरीगनेशा नमदूस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 28 जुलाई रविवार की रासी फल के बारे में कि यह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आज आर्थिक इस्तिती आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली हैं और धन प्राप्टी के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्तिती में इजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ति के उदेस्यों की आज पूर्टी हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो साती सात समय आज आज आपके लिए बहतरीन परस्तितियां तैयार कर रहा है दोस्तो आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्य छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्य बनने से रहत मिलेगी आज दो फैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं दिन की सुरुवात में ही अपने महत्पपून कार्यों से सम्बंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक रहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधवुद परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्थे में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में एप्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं अपने काम के प्रती एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती हैं विध्यारतियों को भी किसी कंप्रटीशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव नहें दोस्तो इस समय की की गई महनत के उचित परणाम हासिल करने के लिए कर्म प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपने उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी संबंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जी है दोस्तो आज भागये आपके पक्ष में हैं पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित परणाम आज हांसिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंजस बहतर बनाए रखने का प्रियास करें ताकि घर परिवार में शुक शांत समर्दिक की प्राप्ति हो और घरेलु विकास संभव हो सके माता-पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्य होने पर उनका ख्याल आप विशेश रूप से रखें दोस्तों साति सात किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और जादा सोच विचार करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं दोस्तों आए के साथ साथ खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्पपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं इसलिए किसी भी प्रकार की आप लापरव जाई ना बरतें दिल की बजाए दिमाग से निर्नेलें भविस्य की चिंता को छोड़कर वर्तमान गतिविद्यों पर ध्यान अधिक केंद्रित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य से ही लाबदायक साबित होगा कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना अतियावशक है आज कोई पेमिंट भी आपको करनी पड़ सकती है जिसकी वजह से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर हो स सकती है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों के साथ फैमिली गैट टुगैदर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलिच करेगा तथा परिवार के लोग भी खुश रहेंगे दोस्तों साथे साथ परिवार में कुछ वैचारि प्रेम संबंदों में सात्विकता रखना आवश्चक है साथ पती पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पूर्ण रिस्ता रहेगा जिससे घर परिवार में भी वातावरन खुसनुमा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज वैवसाइक गति विदियों में छोटी छोटी परिसानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छ रहेगा जहां दोस्तों आज वैवसाइक गति विदि पर पैनी नजर रखें लापरवाय की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमाम जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंका है नोकरी पैसा वाले ध्यान रखें कि उच्छ अधिकारियों के साथ संबंद खराब ना हो आज का दिन पेमेंट कलेक्शन करने और मार्केटिंग के लिए अती सुब है क्योंकि रुक्वी ही पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याइं हल होंगी नोकरी पैसा व्यक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आधार पर तर्रकी के योग बन रहे हैं दोस्तों साथी साथ किसी अंजान व्यक्ति से अचाना के घनिश्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वैवसाइक गति की आवश्रक्ता है वे ध्यारतियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुरा रहने वाला है साथी साथ कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं जिससे आने वाले समय में आपको आवस्से ही फायदा मिलेगा दोस्तों बात कर लेत साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या है दोस्तों आज आपको इश्णान आदिशे निर्वत्र होने के बाद एक चो मुखी आटे का दीपक बनाना है जादोस्तों आपको आटे का एक चार मुखी दीपक आपको बनाना है जादोस्तों इसके बाद आप इस दीपक में थोड़ा तेल डालें और चार आपको रूई की बाती इस दीपक में लगानी है क्योंकि यह दीपक चार मुखी है आपको फिर इस के बाद इस दीपक को पीपल के पेड़ के नीचे जलाना है और मनीमन आपको भगवान शुरदेव का इसमरण करना है जैंदोस्ते ऐसा करने से भगवान शुरदेव बहुत प्रसन होंगी और आपके घर में धन वैभव और यसमे व्रद्धी होगी और आपके समस्त कार्रे बहुत आसानी से बनते चले जाएंगे और आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा तो भगवान शुरदेव का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै सुरदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद